Hello students, welcome to our YouTube channel Vipin Coaching Classes, जिसमें आप देखते हो आपके सब्जेक्ट्स और आपके चैप्टर्स और उससे जुड़े हुए questions and answer. Hello students, welcome to our YouTube channel Vipin Coaching Classes. तो आज का ये जो चैप्टर है Class 6 की बुक Geography की बुक का पहला चैप्टर है ये। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसका नाम आपको मिलता है the earth in the solar system, यानी कि हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें अर्थ कहाँ है और उसका क्या रोल है, हम इसमें पढ़ेंगे। देखिए आप वीडियो के लास्ट में आपको कुछ वर्ड मीनिंग्स भी मिल जाएंगी इस चैप्टर से रिलेटेड, एंड आपको क्वेश्चन आंसर भी इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे, तो आपको किसी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए मैं आपको बताती हूँ, साथ-साथ रीड भी करेंगे हम और मैं आपको साथ-साथ मीनिंग भी बताती जाऊँगी हर चीज़ का, तो आपको किसी चीज़ में कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए जैसे कि इसमें स्टार्ट में बता रखा है कि आप देखो आपने रात में बहुत सी चीज़ें देखी होती है अपने आसमान को। आप देखो आपने स्काई देखा है और स्काई में आपको बहुत सी चीज़ें देखती हैं। जैसे रात के वक्त आप देखो ख़ास तौर पे तो आपको तारे, मून, ये सब चीज़ें आपको नज़र आती हैं, ठीक है। तो देखो soon you would see the number increasing, you can not count them any more, यानी कि ये जो इतने सारे जो स्टार्स हैं आप देखते हो ये बहुत ज़्यादा इतनी गिनती में होते हैं कि आप इन्हें काउंट ही नहीं कर पाते। एक के बाद एक के बाद कुछ ना कुछ आपको दिखता ही रहता है, तो जिससे पूरा आसमान भरा रहता है। तो देखिए it seem as if the sky is studded with diamonds, they all appears to be twinkling, यानी कि आप देखोगे टिमटिमाते हुए तारे क्या करते हैं, तो they simply glow without any flicker just as the moon shines, जैसे चांद है वैसे ही वो भी चमकते हैं। देखिए मैं आपको ये पूरा इतना नहीं कि मैं आपको बिल्कुल ही रीड करके बताऊं, मैं आपको देखिए मैं आपको इसमें मेन मेन चीज़ें बता रही हूँ, देखिए जो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। और बाकी आप बुक की रीडिंग अपने आप से खुद लगा सकते हो। देखिए मैं आपको साथ साथ बताती हूँ कि क्या चीज़ इसमें कहना चाह रहे हैं। जैसे कि along with this bright objects you may also see the moon. देखो आपने आसमान में मून तो देखा ही है, यानी कि चांद आपने देखा है, ठीक है। और आप देखते हो कि it may however appear at different times in different shapes and different positions, यानी कि आप देखते हो कि हर दिन जो चांद होता है, मून होता है, उसकी पोजीशन अलग होती है, उसकी शेप अलग होती है, ठीक है। देन आप लोग ये भी देख सकते हो कि एक टाइम ऐसा आता है कि फुल मून होता है बिल्कुल ही, only once in about a month, और ये एक महीने में एक ही बार आता है, ठीक है। तो it is full moon night, और उसे आप पूर्णिमा भी बोलते हो, जिस दिन आपको पूरा चांद नज़र आता है।
A fortnight later you can not see it all at all, it is a new moon. अब देखो एक फिर न्यू मून की भी आती है, यानी कि इम-, अमावस्या जिसे आप बोलते हो, उस टाइम पे आपको चांद नज़र नहीं आता। On this day you can watch the night sky best provided it is a clear night. ठीक है, तो यानी कि आपको दो चीज़ें पता चली कि एक फुल मून और एक न्यू मून। फुल मून में आपको चांद पूरा नज़र आता है, ये महीने में एक बार ही होता है, मतलब हर महीने में। और ऐसे ही न्यू मून होता है, ये भी हर महीने में एक बार की घटना होती है, जिस दिन आपको चांद नहीं नज़र आता है। अब देखो, do you wonder why can we see the moon and all those bright teeny objects during day times? It is because they the bright, uh, the very bright light of the sun does not allow us to see all these bright objects of the night sky. यानी कि अब ये कहते हैं कि अब देखो जैसे सुबह होती है तो आपको ये ना तो ये चांद नज़र आते हैं ना ही तारे नज़र आते हैं, तो ये चले कहाँ जाते हैं? तो देखिए आपको ये सिंपल से, अ, चीज़ है जो आपको समझनी चाहिए कि भाई सुबेरे क्या होता है, सूरज निकल जाता है, तो जो हमारा सन होता है, सन की रोशनी ही इतनी ज़्यादा है, उसकी ब्राइटनेस इतनी ज़्यादा है, तो जिसमें चांद और तारे आपको नज़र नहीं आते हैं। The sun, the moon and all those objects shining in the night sky are called celestial bodies. तो देखिए अब ये सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी जो, अ, हैवी जो आपको, अ, चीज़ नज़र आती है, शेप नज़र आती है आपके आसमान में, आपकी स्काई में, जैसे मून हो गया, ठीक है, एंड देन अदर प्लैनेट्स हो गए, ये जो बॉडीज़ हो गई, ये जो जैसे तारे वगैरह हो गए, इन्हें आप सेलेस्टियल बॉडीज़ बोलते हो। तो आप लोगों का ये पॉइंट है कि सेलेस्टियल बॉडीज़ होती क्या हैं, तो आप लोग याद रखना। Okay, then some celestial bodies are, अब देखो ये जो सेलेस्टियल बॉडीज़ होती हैं कुछ बिग होती हैं और बहुत कुछ गर्म भी होती हैं, हॉट होती हैं, और कुछ गैसेस की भी बनी होती हैं, ठीक है, और किसी की अपनी खुद की हीट होती है, ठीक है, which they emit in large amount. These celestial bodies are called stars. The sun is a star, यानी कि ये जो सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं ना, ये स्टार्स भी होते हैं। और अगर हम सन की बात करें तो सन अपने आप में एक स्टार है और ये चीज़ सबको पता होनी चाहिए। Okay, then countless twinkling stars in the sky are similar to the sun, but we do not feel their heat or light, and they look so tiny because they are very very far from us. यानी कि अब भाई ये जो आपको चमकते हुए तारे नज़र आ रहे हैं, अनगिनत जो तारे हैं, ये आसमान में बहुत ज़्यादा हैं। देखिए ये सूरज की तरह चमकते हैं पर लेकिन उनकी हीट हम तक नहीं पहुंच पाती। उसका रीज़न क्यों है?
तो इसका रीज़न है कि भाई ये जो तारे हैं ये आसमान में बहुत दूर तक है, जिस वजह से इनकी हीट हम तक नहीं आ पा रही है। Okay, the next, you must have notice that all objects look smaller when seen from a distance. यानी कि भाई जाहिर सी बात है, आप किसी भी चीज़ को उसको दूर से देखोगे तो आपको छोटी ही नज़र आती है। तो ऐसे स्टार्स के साथ है, आप चाहे तारे कितने ही छोटे नज़र आए तो आप समझना जो ज़्यादा छोटा होगा यानी कि वो हमसे ज़्यादा दूर है, तो आप समझ सकते हो कि वो कितने ज़्यादा बड़ी बॉडी है कि वो इतना दूर होने के बावजूद भी हमें नज़र आते हैं। While watching the night sky, अब देखो रात में आपने तारों को, आसमान को देखते वक्त आपने क्या देखा? You may notice various pattern form by different groups of star, these are called constellations. यानी कि अब देखो आप रात में जब सितारों को देखते हो तो उनसे कुछ पैटर्न्स बनते हैं डिफरेंट डिफरेंट। देखिए इन पैटर्न्स को हम बोलते हैं कॉन्स्टलेशन, यानी कि तारा मंडल। देखिए बहुत ज़्यादा, अ, इनमें फेमस फेमस नेम भी हैं, आपको इसमें दे रखे हैं, जैसे कि उर्सा मेजर, जिसे आप बिग बेयर भी बोलते हैं, वन सच कॉन्स्टलेशन, ये भी तारामंडल का एक समूह है, कॉन्स्टलेशन है। One of the most easily recognisable constellation is the Saptarishi. Saptarishi, Saptarishi आपने देखा है, जिसे आप सप्त यानी सेवन, ऋषि यानी कि सेजेस, ऋषि आप ऋषि मुनि टाइप में। It is a group of seven stars, यानी कि सात तारों का ये समूह होता है, that forms a part of Ursa Major constellation. Ask someone elder in your family or neighborhood to show you more stars, planets and constellation in the sky. देखो अगर हम पुराने समय की बात करें तो लोग क्या करते थे, जो डायरेक्शन होता है रात के समय में देखने के लिए वो तारों का यूज़ करते थे। यानी कि आप कभी भी नाइट में स्काई देखना, आपने एक तारा देखा, उसकी पोजीशन आप नोट करो तो वो पोजीशन उसकी वहीं रहेगी। आप उसे तीन दिन, एक महीने, एक साल, कितने भी सालों बाद देखना, उस तारे की जो पोजीशन है वो वहीं पे रहती है। यानी कि तो वही चीज़ है भाई, पुराने समय के लोग क्या करते थे, डायरेक्शन के लिए तारों का ही यूज़ करते थे। The north star indicates the north direction, इससे हम पोलर स्टार भी बोलते हैं, जो कि आपको हमेशा नॉर्थ स्टार, ये बहुत ही चमकता हुआ तारा होता है, नॉर्थ साइड में आपको नजर आता है। It always remains in the same position in the sky, यानी कि आपको वहीं पे ये नज़र आता है, इसे आप पोलर स्टार भी बोलते हो। अब देखो देन हम आगे बढ़ते हैं। Some celestial body do not have their own heat and light. अब देखो कुछ सेलेस्टियल बॉडीज ऐसी भी होती हैं जिनकी ना तो कुछ हीट होती है अपनी, ना ही कोई लाइट होती है, ठीक है। देन वो थोड़ी बहुत स्टार्स ऐसी भी हो सकती हैं। देखो जिसे आप प्लैनेट भी बोलते हो, ये अलग होती हैं, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंट हो गया स्टार से, ठीक है। प्लैनेट्स की बात करें तो ये जो वर्ड है ये ग्रीक वर्ड है, जो वर्ड है जो कि प्लांटाई से निकला है, विच मीन्स वंडरर्स।
वंडर से एक तरह से घूमने वाला। Okay, the earth on which we live is a planet, यानी कि भाई अर्थ भी एक प्लैनेट है, सबको पता है। It gets all its heat, यानी कि जो अर्थ में हीट है एंड द लाइट है वो कहाँ से आती है? सन से आती है, क्योंकि भाई सन हमारे अर्थ के सबसे नज़दीक स्टार है, सबसे नियरेस्ट स्टार है। If we look at the earth from a great distance, say the moon, it will appear to be shining just as moon. ठीक है, अब देखो अगर हम इसको दूर से देखेंगे तो भाई मून भी है, it will appear to be shining just as moon, moon की तरह ये चमकता है। The moon that we see in the sky is a satellite. देखो जो मून हम देखते हैं उसे हम सैटेलाइट बोलते हैं। It is a companion of our earth and moves around it, यानी कि आप देख सकते हो ये हमारा जो मून है हमारे अर्थ के आसपास ही घूमता है। देखिए जो हमारा जो सोलर सिस्टम है इसमें जो जितने भी प्लैनेट्स आपको मिलते हैं, आठ प्लैनेट होते हैं, आपको सबके नाम पता होने चाहिए। तो हर किसी प्लैनेट के अपने मून होते हैं, किसी के ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही हमारा जो अर्थ है उसका एक मून है, हमारे अर्थ का सिर्फ एक मून है, ठीक है, जिसे आप सब जानते ही हैं। और मून जो है हमारे अर्थ के राउंड लगाता है और हमारे अर्थ सन के राउंड लगाती है। तो ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। Then next, okay the okay इसमें ये सब बातें आ गई। देन द सोलर सिस्टम की बात करते हैं। देखिए इसमें कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी आपको दे रखा है, चलो हम इसे पढ़ते हैं। Jupiter, Saturn and Uranus have rings around them. These are belts of small debris. These rings may be seen from the earth with the help of powerful telescope. यानी कि जो जुपिटर है, सैटर्न है और यूरेनस है, यानी कि ये प्लैनेट्स हैं और इनके आसपास रिंग होती है। आप कभी भी देख सकते हो, आप गूगल पर सर्च करके देख लेना। अभी इसमें भी आपको चैप्टर में भी पिक्चर मिल जाएगी, आप उसमें भी देख सकते हो। और देन, देन वो रिंग जो है आप टेलीस्कोप के हेल्प से देख सकते हो, जो पावरफुल टेलीस्कोप है आप उसे ईजिली नज़र आ सकता है ये। देखिए अब हम सोलर सिस्टम की बात करते हैं अपना, तो भाई the sun, eight planet, satellites and some other celestial bodies known as asteroids and meteoroids from the solar system. We often call it a solar family with the sun as its head. यानी कि हमारे सोलर सिस्टम में हर चीज़ आ गई भाई, इसमें मीटरॉइड्स भी आ गए, प्लैनेट्स भी आ गए, देन द सन भी आ गया, और इन सबका हेड कौन है? सन है। यानी कि सन जो है मेन है, जो कि आपको उसके सेंटर में मिलता है हमारे सोलर सिस्टम के।
देखिए अब हम सन की बात करते हैं तो the sun, the sun is in the center of the solar system. It is huge and made up of extremely hot gases. It provides a pulling force that binds the solar system. The sun is the ultimate source of heat and light for the solar system. But the tremendous heat is not felt so much by us because despite being our nearest star, it is far away from us. The sun is about 150 million kilometers away from the earth. तो देखिए इसमें हर एक पॉइंट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रखता है जो भी अभी मैंने यहाँ पे रीड करा। यानी कि सन हमारे सोलर सिस्टम में सेंटर में आता है और गैसेस का बना हुआ है, ये हॉट गैसेस से बना है, ठीक है। देन जो भी हमारे सोलर सिस्टम में जितनी भी, अ, हीट है, एनर्जी, सब सन से ही मिलती है हर किसी को। और अगर हम बात कर रहे हैं, हमें इतना फील नहीं होता हीट, चाहे वो कितना ही पास क्यों ना हो, पर लेकिन है वो दूर ही। और अर्थ से सन की जो डिस्टेंस है 150 मिलियन किलोमीटर है, 150 मिलियन किलोमीटर है, और ये आपको पता होनी चाहिए। देखिए डू यू नो, थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ते हैं fact. Sol is Roman mythology is the sun god. Solar means related to the sun, ठीक है। सोलर का मतलब जो सन से रिलेट करता हो। The sun family of the sun is therefore called the solar system. यानी कि अब भी सन फैमिली में हर चीज़ आ गई, प्लैनेट्स, जैसे प्लैनेट्स आ गए, एंड देन आपके स्टार्स आ गए, और क्या आ गए, और आपके मीटर्स आ गए, तो ये सारे आपके सोलर फैमिली हो गए। Write, uh, write down as many words using the word solar on your own as you can. देखिए देन हम आगे बढ़ते हैं, प्लैनेट्स की बात करते हैं। देखिए आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। प्लैनेट्स, देखिए there are 8 planets in our solar system in order of their distance from the sun, they are Mercury. देखिए यहाँ पे जितने भी प्लैनेट्स के नेम आ रहे हैं ये हमारे सन से दूरी के अकॉर्डिंग है। तो सबसे पास है मरकरी, देन फिर Venus, then Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. आप लोगों को ये नेम अच्छे से याद होनी चाहिए। देखिए इसमें आपको एक ट्रिक भी दे रखी है याद करने के लिए। My very efficient mother just served us nuts, यानी कि Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. ठीक है, तो आप लोगों को ये चीज़ें पता होना चाहिए। देखिए अगर हम बात करते हैं, देखिए इसमें भी एक फैक्ट आ रहा है पिंक कलर के बॉक्स में, आपको लिए मैं इसे पढ़ देती हूँ, आप लोग इसे सुन लीजिए ध्यान से। Many words used in a language may have been taken from some other languages, जैसे geography. देखिए यानी कि जो, यानी कि बहुत से वर्ड ऐसे होते हैं जो कि अदर लैंग्वेजेस से मिलके बने हैं, जैसे geography की बात करते हैं। फॉर एग्जांपल देखो इंग्लिश वर्ड है, इट हैज़ इट्स ओरिजिन, देखो ये ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है, which related to the description of the earth. It is made of two Greek word, ये दो ग्रीक वर्ड से मिलके बना है, एक तो जियो मीनिंग होता है इसका अर्थ, एंड ग्राफी, ग्राफिया यानी कि मीनिंग हो गया रिटन यानी कि writing. Find out more about यानी कि आप देख सकते हो जैसे कि जियोलॉजी लग गया तो यानी कि लॉजी है यानी कि स्टडी ऑफ अर्थ। जियो के साथ मैट्री लग गया तो यानी कि मैट्री यानी कि measurement of the earth. Geo के साथ ऑइड लग गया यानी कि ऑइड्स यानी कि रिसेम्बलिंग द शेप और from, form of the earth. Okay, then अगर हम नेक्स्ट पढ़ें, ओके देन आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। All the eight planets of the solar system moves around the sun in fixed phase, in fixed path. These paths are elongated. They are called orbits. Mercury is nearest to the sun. It takes only about 88 days to complete one round along its orbit. Venus is considered as Earth's twin because its size and shapes are very much similar to that of the Earth. Most important thing जो आपको पता होनी ही चाहिए, यानी कि आपको ये इतना तो पता है कि जो सन है, सन के जितने भी प्लैनेट्स हैं वो राउंड लगाते हैं, उनका एक फिक्स पथ होता है यानी कि रास्ता होता है जिसमें वो, आ, उसके राउंड में घूमेंगे, सर्कल में घूमेंगे। देन फिर भाई इन पथ को क्या बोलते हैं, ऑर्बिट्स बोलते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और सन के सबसे नियरेस्ट जो प्लैनेट है वो मरकरी है, और मरकरी सबसे कम दिनों में सन का राउंड लगाता है, यानी कि 88 डेज में ये अपना वन राउंड कंप्लीट करता है। और आपको अर्थ का भी पता होना चाहिए फिर इसके अकॉर्डिंग, भाई अर्थ कितना टाइम लेती है, अर्थ को लगते हैं 365 डेज एंड 1/4 ऑफ वन डे, ठीक है। तो यानी कि देखो मोस्टली बच्चों को पता होता है थ्री सिक्सटी, अ, 365 डेज होता है, पर लेकिन 1/4 भी आता है आपका, जो कि लास्ट में आपकी चौथा जो साल होता है, फोर्थ ईयर होता है, जब आपका 29 डेज होते हैं आपके फरवरी में। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान से सुन लीजिए, ओके, ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल सी चीज़ है। देखो देन उसके बाद आपको क्या बोल रखा है कि जो वीनस होता है, जिसे आप शुक्र बोलते हो हिंदी में, शुक्र ग्रह, ये जो है अर्थ का ट्विन भी बोलते हैं, यानी कि अर्थ की बहन या फिर भाई एक तरह से। क्योंकि इसका रीज़न क्या है, क्योंकि इसका जो शेप है और साइज़ है अर्थ के अकॉर्डिंग है, मतलब सिमिलर है, इसीलिए। टिल रिसेंटली अगस्त 2006 Pluto was also considered as a planet. Uh, however, in a meeting of the International Astronomical Union, a decision was taken that Pluto, like other celestial objects discovered in recent past, may be called dwarf planet. यानी कि आप क्या था कि भाई प्लूटो, प्लूटो के बारे में आपको पता है कि प्लूटो को भी पहले ही प्लैनेट का दर्जा दिया गया था, पर लेकिन ऐसा कहा गया कि जो प्लूटो का जो शेप है वो एक प्लैनेट के अकॉर्डिंग नहीं बन पा रहा है, जिस वजह से उसको, आ, जो प्लैनेट का दर्जा से हटा दिया गया 2006 में। ठीक है, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है जो कि इसके ऊपर बातचीत करते हैं, जो कि इसके ऊपर स्टडी करते हैं। ओके, देखो the earth, the earth is the third nearest planet to the sun, यानी कि हमारी जो अर्थ है तीसरे नंबर पे आती है सूरज से दूरी में, यानी कि उससे डिस्टेंस में। इन साइज की बात करें तो फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट है हमारा earth. That is why its shape is described as a geoid, यानी कि हम इसे जियोइड बोलते हैं, जो इसकी शेप है, यानी कि अर्थ लाइक शेप। देखो condition favourable to support life are probably found only on the earth. The earth is neither too hot nor too cold. It has water and air, which are very essential for our survival. The air has life supporting gases like oxygen. Because of these reasons, the earth is a unique planet in the solar system. देखो यानी कि नॉर्मल सी चीज़ है कि जो भी लाइफ जो है अर्थ पे ही है। अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जहाँ पे आपको लाइफ मिलती है, ना तो ये ज़्यादा गर्म है ना ही ये ज़्यादा ठंडा है। जो एक जीवन को जीने के लिए कंडीशन होनी चाहिए आपको अर्थ में मिलता है। यहाँ पे पानी भी है, हवा भी है सर्वाइव करने के लिए, ऑक्सीजन भी है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ओके, देन जिस वजह से ये हमारी जो अर्थ है पूरे सोलर सिस्टम में दूसरे प्लैनेट से डिफरेंट है। देखो अगर हम बात करें और अगर हम स्पेस से अर्थ को देखेंगे, जैसे कि इसमें लिखा है from the outer space the earth appears blue because its two third surface is covered by water, it is therefore called a blue planet. यानी कि अगर आप अर्थ को कहाँ से देखोगे, स्पेस से देखोगे तो आपको ये ब्लू कलर का दिखता है। तो ये आपका क्वेश्चन बन सकता है एक नंबर में कि ब्लू, अ, प्लैनेट किसे बोलते हैं, तो अर्थ है, जाहिर सी बात है। उसका रीज़न क्या है भाई, यहाँ पे टू थर्ड जो पार्ट है अर्थ का, यानी कि यहाँ पे टू, टू फो-, अ, थर्ड पार्ट है अर्थ का, वो किससे ढका हुआ है, वाटर से। इस वजह से अर्थ आपके लिए इसको हम इसको ब्लू प्लैनेट बोलते हैं। Okay, then do you know, blue वाला बॉक्स हम पढ़ते हैं। Light travels at the speed of about three Lakh kilometer per second, yet even with this speed the light of the sun takes about 8 minutes to reach the earth. देखो ये आपको पता होना चाहिए कि नॉर्मल से छोटा सा क्वेश्चन है कि जो सन है, सन की लाइट को कितना टाइम लगता है अर्थ तक पहुँचने में। तो देखिए सिर्फ 8 मिनट, उसमें कुछ सेकंड्स भी हैं पर लेकिन आपके अकॉर्डिंग ओनली 8 मिनट आप लोग याद रखना। द मून की बात करते हैं। Our earth has only one satellite, जैसा कि आपको मैंने बताया, यानी कि क्या हो गया, मून हो गया। मून की डायमीटर की बात करें तो 1 क्वार्टर है ये अर्थ के। And then it appears to weeks because it is near to our planet than other celestial bodies, यानी कि हमें थोड़ा बड़ा नज़र आता है क्योंकि हमारा अर्थ के ये बहुत नज़दीक है। It is about three lakh eighty four thousand four hundred kilometre away from us, यानी कि जो हमारा जो डिस्टेंस है और हमारे अर्थ एंड देन मून में जो डिस्टेंस है वो इतना है। Now you can compare the distance of the earth from the sun and the from the moon, यानी कि आपको दोनों पता चल गया, यानी कि भाई सन की कितनी थी, one fifty kilo, uh, one fifty million kilometre थी, आप लोग याद रखना। ओके, द नेक्स्ट द मून की बात करें तो भाई ये कितना च-, अ, हमारा जो सन मून की बात करें तो ये हमारे अर्थ का 1 राउंड 27 डेज में पूरा करता है। Okay, then as a result only one side, भाई अब क्या है, मून अपने में भी घूम रहा है, ठीक है, और हमारे अर्थ का भी राउंड लगा रहा है, जिस वजह से क्या है कि हमें सिर्फ एक ही पार्ट है जो मून का नज़र आता है, ठीक है, देन इसलिए हमें एक पार्ट उसका सिर्फ एक ही फेज नज़र आता है, किसका, मून का। The moon does not have condition favourable for life. It has mountain plains and depressions on its surface. This cast shadows on the moon surface. Look at the full moon and observe these shadows. यानी कि अब मून में भाई लाइफ पॉसिबल नहीं है, वहाँ पे आपको माउंटेन्स मिलेंगे, बहुत बड़े-बड़े गड्ढे हैं, पर लेकिन लाइफ वहाँ पे नहीं हो सकती। ओके, देन आपको ब्लैक मून दिखता है, वो जस्ट शेडोज होती हैं वहाँ पे। देन एस्ट्रॉइड्स की बात करते हैं अब हम। Asteroids, apart from the stars, planets and satellites, there are numerous tiny bodies which also move around the sun. These bodies are called asteroids. They are found between the orbits of Mars and Jupiter. Scientists are of the view that asteroids are parts of planets which exploded many years back. यानी कि भाई अब प्लैनेट्स की बात हो गई, स्टार्स की बात हो गई, सैटेलाइट्स की बात हो गई, अब हम एस्ट्रॉइड्स की बात करते हैं। यानी कि एस्ट्रॉइड्स जैसे क्या होता है, जैसे पत्थरों लाइक में पत्थर जैसे होते हैं, स्टोन्स होते हैं, ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है जो कि सन के और राउंड में घूमते रहते हैं। आप कभी सर्च मार के देखना तो आपको ये मिल जाएंगे। तो इन्हीं को आप एस्ट्रॉइड्स बोलते हो, ठीक है। ये आपको मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट पे भी मिलते हैं, ठीक है, जो हमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर में आपको देखने को ही मिलता है। मीटराइट्स क्या होते हैं, जैसे कि small pieces of rocks which moves around the sun are called meteorites. Sometimes these meteorites come near the earth and Tend to drop upon it. During this process, due to frictions with the air, they get heated up and burn. It causes a flash of light. Sometimes the meteors, without being completely burned, falls on the earth and creates a halo. यानी कि मीटर्स क्या होते हैं, यानी कि जैसे आपने टूटता हुआ तारा आप जिसे बोल सकते हो। देखो ये बहुत तेज़ी से नीचे आता है, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, तो कभी-कभी ये वहीं पर ही जल जाते हैं, ऊपर ही आसमान में स्काई में ही जल के ख़त्म हो जाते हैं। पर कभी-कभी ये कुछ ज़्यादा हैवी होते हैं तो ये नीचे गिर भी जाते हैं अर्थ पे। तो आपको ऐसी बहुत सी घटनाएँ, बहुत से एक्सीडेंट वगैरह आपको देखने को मिल सकते हैं। Do you see a twisted board band like a white glowing path across the sky on a clear starry night? It is a cluster of millions of stars. This band is the Milky Way galaxy. Our solar system is a part of this galaxy. In ancient India, it was imagined to be a river of light following in the sky. Thus it was named Akash Ganga. A galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases. There are millions of such galaxies that, uh, that make the universe. It is difficult to imagine how big universe is. अब देखो बस छोटे से बात लास्ट में आपको ये कह रहे हैं कि गैलेक्सी क्या होती है। देखो आसमान में आपने धुंध टाइप में तारों के समूह के बीच में ये चीज़ें नज़र आती हैं, यही गैलेक्सी होती हैं। और ऐसी बहुत सी गैलेक्सीज हैं जिसमें बहुत से स्टार्स होते हैं, मिलियंस की संख्या में स्टार्स हैं, प्लैनेट्स होते हैं, जिससे क्या बनता है हमारा पूरा यूनिवर्स बना हुआ है। और आपके ऐसी ही बहुत सी गैलेक्सी वहाँ पे मिलेंगी। तो देखिए आपका ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है। और देन अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन आंसर मिलेंगे। ओके, देन अगर आप और आप इसको अच्छे से देखिए वीडियो को, अगर आपको नहीं समझ आए दोबारा से देखना और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करना ताकि वो भी इस चीज़ को समझ सके अच्छे से। तो देखिए ये आपके जो चैप्टर है इसके क्वेश्चन एंड आंसर हैं, आप लोग इसे देख सकते हो। देखिए फर्स्ट पेज पे आपको सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, आप अपनी बुक से भी मैच कर सकते हो अगर आपको कोई डाउट हो तो। द नेक्स्ट ये आपके क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है, difference between a planet and a star, आप लोग इसे ध्यान से देख सकते हो। देन आपका क्वेश्चन बी एंड सी है ये, उसके बाद क्वेश्चन डी है ये आपका, देन उसके बाद क्वेश्चन ई एंड एफ है। देखिए उसके बाद आपका टिक द करेक्ट है। तो देखिए मैंने इसमें ऑप्शंस नहीं लिखे हैं, डायरेक्ट मैंने इसमें आंसर लगा दिया है, तो आप लोगों को कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि ये है क्या चीज़। देखिए देन नेक्स्ट आपके फिल इन द ब्लैंक्स है और then fill in the blanks के आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप लोग अच्छे से इसे देख के आप लोग आराम से इसे फिल कर लेना और अपना काम अच्छे से प्रॉपर रखना। आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना ताकि वो लोग भी अपना काम अच्छे से कर सके और इस चैप्टर को समझ सके। अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप अपने कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो, अगर आपको कुछ भी चीज़ पूछनी हो या फिर अगर आपको कुछ और पढ़ने के लिए चाहिए। ओके, अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ओके, देन आप लिख सकते हो आपको कोई भी क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहो, या फिर अगर आपको कोई और मटेरियल चाहिए पढ़ने के लिए तो वो भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा। थैंक यू। तो हमारी वीडियो यहीं तक थी। थैंक यू students, आप लोग लास्ट तक बने रहे। हमारी इस वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना, और हमारे चैनल Vipin Coaching Classes को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों से भी करवाना, और ये आपको हेल्प करेगा आपकी स्टडीज़ में। Thank you students.